डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम छठे पाठ के निबंधात्मक प्रश्नोत्तरों को समझेंगे। निबंधात्मक प्रश्न यानी कि इस पाठ में जो बड़े प्रश्न हैं उनके उत्तर हमें किस प्रकार से लिखने हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस पाठ में तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और तीन नंबर का क्वेश्चन एक क्वेश्चन आएगा। तो ये तीन नंबर का जो क्वेश्चन है उसका आंसर हमें थोड़ा बड़ा आंसर लिखना पड़ेगा, लगभग आठ दस लाइन का आंसर होना चाहिए। तो यहाँ हम देखेंगे कि पहला जो प्रश्न है वो क्या है निबंधात्मक में। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, रासायनिक अभिक्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं वर्णन करें। देखिए पाठ का नाम ही क्या है, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं उत्प्रेरक। तो जो रासायनिक अभिक्रियाएं हैं उनके प्रकार हैं जो कि हमने अपनी पाठ्य पुस्तक में पढ़े हैं, तो उनके कितने प्रकार होते हैं उनके बारे में अपन समझेंगे। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने पाठ का जो पहला पेज है, देख पा रहे हैं आप, ठीक है, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं उत्प्रेरक। तो यहाँ इसमें जो रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार हैं वो हमें आगे के पेज में मिलेगा। यहाँ पे देखिएगा, ये रहा रासायनिक अभिक्रियाएं, ठीक है, ये हेडिंग है अपनी। तो रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार की बात करें तो सबसे पहले जो प्रकार है वो है संयुग्मन अभिक्रिया। तो हमें इन अभिक्रियाओं के अंदर क्या-क्या लिखना है, एक तो इस अभिक्रिया की परिभाषा लिखनी है, ठीक है, कि संयुग्मन अभिक्रिया किसे कहते हैं। दूसरा इसका समीकरण लिखना है, जो इसकी रिएक्शन है वो हमें लिखनी होगी। तो चलिए अपन बात करते हैं संयुग्मन के बारे में कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक आपस में संयोग करके एक ही उत्पाद बनाएं, ठीक है, उसे अपन संयुग्मन अभिक्रिया कहते हैं। पहले भी अपन इसके बारे में खूब दो तीन बार पढ़ चुके हैं। और यहाँ इसके लिए जो रिएक्शन लिखी हुई है आप देख पा रहे हैं, ये रहा कोयले का दहन, ये आपको ये लिखना है कार्बन और ऑक्सीजन जो है ये मिलकर के कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। इस प्रकार से पहले अपन ने पढ़ी संयुग्मन अभिक्रिया। दूसरा जो प्रकार है अभिक्रिया का वो है विस्थापन, ठीक है, और इसी के साथ में है द्विविस्थापन। देखिएगा ये रहा अपना द्विविस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। तो विस्थापन और द्विविस्थापन में भी अपन को इसका, इसकी परिभाषा लिखनी है और उसके बाद में हमें इसकी अभिक्रिया लिखनी है। तो किसे कहते हैं विस्थापन अभिक्रिया? ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक में उपस्थित परमाणु या परमाणु का समूह है दूसरे अभिकारक के परमाणु या परमाणु समूह द्वारा विस्थापित हो जाए, विस्थापित होने मतलब हट जाए वहां से, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर कैसे अपन समझेंगे, एक एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ कॉपर सल्फेट है और ये जिंक है। तो यहाँ पर ये जिंक क्या करेगा, इस Cu को यहाँ से हटा देगा, विस्थापित कर देगा और खुद यहाँ जिंक जो है ये SO4 के पास में जुड़ जाएगा। तो देखिए बन गया जिंक सल्फेट और ये कॉपर अलग हो गया। तो ये तो हुआ विस्थापन। ठीक इसी प्रकार से द्विविस्थापन के बारे में समझेंगे। इस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया में दोनों अभिकारकों के परमाणु या परमाणु समूह आपस में विस्थापित हो जाते हैं, ठीक है, और नए यौगिक का निर्माण करते हैं। दोनों अभिकारकों के आपस में बदल जाएंगे, आदान प्रदान हो जाएगा। जैसे कॉपर सल्फेट है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये कॉपर हाइड्रोक्साइड बन गया, सोडियम सल्फेट बन गया। कैसे, यहाँ पर देखिए, मान लीजिए ये Cu है, तो ये Cu के साथ में जुड़ गया OH, ठीक है, ये बन गया CuOH2 बन गया। इसी प्रकार से ये जो SO4 है ये जुड़ जाएगा Na सोडियम के साथ में, ठीक है, जो बीच वाला है ये ये यहाँ पर ही जुड़ गया, सोडियम सल्फेट बन गया। कहने का मतलब ये दोनों पहले साथ साथ थे, दोनों अलग अलग हो गए, और ये भी यहाँ पर अभिकारक दोनों साथ साथ थे, ये भी अलग अलग हो गए, ठीक है। तो बीच वाला तो ये रहा NaSO4, जो बाहर वाले दोनों बच्चे हैं ये CuOH, ये यहाँ पर आ गया। विस्थापन, इनमें आपस में विस्थापन होता है, यानी कि एक दूसरे को प्रतिस्थापित कर देते हैं, वहां से हटा देते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस जो है वह है ऑक्सीकरण अपचयन से क्या तात्पर्य है या क्या समझते हैं, उदाहरण से व्याख्या कीजिए। देखिए ऑक्सीकरण और अपचयन जो है इनके लिए पांच पॉइंट है, पांच बिंदु हैं, ठीक है। उन पांचों पॉइंटों को अपन समझेंगे, पांचों पॉइंट्स को, और उनके जो एक एक उनके जो अभिक्रिया कह दें या समीकरण लिख दें, उनके बारे में अपन को समझना पड़ेगा और परीक्षा में लिखना पड़ेगा। तो देखते हैं ऑक्सीकरण और अपचयन के बारे में क्या लिखा है आपने। ये रहा मैंने हेडिंग अपनी ऑक्सीकरण अपचयन की, ठीक है। और ऑक्सीकरण अपचयन के अंदर पहला पॉइंट आता है कि ऑक्सीजन से संयोग एवं वियोजन के आधार पर। अब देखो ऑक्सीजन का जब योग होता है, योग का मतलब जोड़ती है किसी के साथ, कौन, ऑक्सीजन जब किसी के साथ जुड़ती है तो उसे ऑक्सीकरण कहते हैं। क्लियर। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये मैग्नीशियम, एम जी मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम के साथ में ऑक्सीजन जुड़ गया, ये बन गया एमजीओ, बन गया मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहाँ पर इस मैग्नीशियम का क्या हुआ है, ऑक्सीकरण हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक एग्जाम्पल लिखना है, और आपकी बुक में यहाँ पर देखिए दो दो एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो आप अपनी इच्छा के अनुसार जो आपको सरल लगे वो कोई भी एक याद कर लीजिएगा। इसी प्रकार से अपचयन किसे कहेंगे कि अभिक्रिया में पदार्थ से ऑक्सीजन का निकलना, कोई पदार्थ है और उस पदार्थ से ऑक्सीजन निकल जाए, हट जाए, तो उसे अपन अपचयन कहेंगे, ठीक है। इसके लिए चलो अपन देखते हैं अपना जो डायग्राम है, तो उसमें ये रहा, ये एमजीओ के साथ में पहले ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है और यहाँ पर ये ऑक्सीजन अलग हो गया, यानी कि मैग्नीशियम के ऑक्सीजन को हटा दिया, अलग कर दिया, तो यहाँ मैग्नीशियम का क्या हो गया, अपचयन हो गया। क्लियर। तो ये तो था ऑक्सीजन के आधार पर। अब है हाइड्रोजन के संयोग और वियोजन के आधार पर, ठीक है। तो हाइड्रोजन के संयोजन और वियोजन के आधार पर अपन देखेंगे तो इसमें लिखा है कि वे रासायनिक, यहां से देखिएगा, आपको यहां से लिखना है, अभिक्रिया जिसमें पदार्थ से हाइड्रोजन निकलती है उसका तो ऑक्सीकरण होगा। जैसे मान लीजिए यहाँ H2S है, इस H2S में से यहाँ जो सल्फ़र के पास में जो हाइड्रोजन है ये अलग हो जाएगा, ठीक है? यानी कि ये जो H2S है सल्फ़र के साथ में था और देखिए यहाँ पर सल्फ़र से अलग हो गया, ठीक है? तो यहाँ लिखा है यहाँ H2S hydrogen sulphide gas, sulphur sulphur यानी कि एस में ऑक्सीकृत हो जाती है। सल्फ़र से क्या हट रहा है? हाइड्रोजन हट रहा है, इसलिए सल्फ़र का ऑक्सीकरण हुआ है, ठीक है? चलिए फिर आगे चलते हैं अपन अपचयन वाले में कि वे रासायनिक अभिक्रिया जिसमें हाइड्रोजन का योग हो, हाइड्रोजन जुड़े, वो अपचयन कहलाएगी। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये एथिन है, एथिन के साथ में हाइड्रोजन ओ जुड़ गया तो ये एथेन बन गया, ठीक है? यानी कि एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ गया तो सी एस थ्री बन गया, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ गया तो सी एस थ्री बन गया, ये रहा C S three C S three. पहले डबल बॉन्ड था और यहाँ सिंगल बॉन्ड बन गया, क्योंकि कार्बन की संयोजकता चार होती है तो एक कार्बन के साथ में एक हाइड्रोजन इधर जुड़ा था, एक हाइड्रोजन इधर जुड़ा था और दो ये हो गए तो कार्बन की संयोजकता चार हो गई, परंतु यहाँ पर इसके तीन हाइड्रोजन जुड़ गए, एक इधर एक इधर और एक इधर, ठीक है? और ये चौथा यहाँ पर कार्बन से कार्बन, तो संयोजकता चार पूरी कर ली अपन ने, इसलिए यहाँ डबल बॉन्ड को हटा करके अपन ने यहाँ सिंगल बॉन्ड लगा दिया। तो ये भी अपना एक अपचयन का उदाहरण है। तीसरा दो पॉइंट है वो है विद्युत धनी तत्व के संयोग और वियोजन। विद्युत धनी का मतलब है जो पॉजिटिव आयन वाले धनावेशित जो कण है, धनावेश का जुड़ना या हटना, तो वे अभिक्रिया जिसमें पदार्थ से धन विद्युत तत्व यानी कि धन विद्युत का मतलब है पॉजिटिव चार्ज वाले जो तत्व है, परमाणु है, उनका क्या हो, निष्कासन हो, निकल जाए, उसे ऑक्सीकरण कहेंगे। जैसे यहाँ पर ये पोटेशियम है और ये आयोडीन है, ठीक है, तो यहाँ पोटेशियम जो है ये क्या है, धन विद्युत तत्व है और आयोडीन यहाँ पर ऋण तत्व है। तो यहाँ से यहाँ पोटेशियम आयोडाइड का आयोडीन में ऑक्सीकरण हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये जो धन तत्व है पोटेशियम, ये यहाँ से अलग हो गया, किससे, इस आयोडीन से अलग हो गया, तो धन तत्व अलग हो रहा है ना, किससे, आयोडीन से, इसलिए यहाँ पर इसका ऑक्सीकरण हुआ है। ठीक वैसे ही वे अभिक्रियाएँ जिसमें पदार्थ धन तत्वों का योग हो, धन तत्व जुड़ता हो, उसे अपचयन कहेंगे। जैसे यहाँ पर क्लोरीन के साथ में क्या जुड़ रहा है, मैग्नीशियम जुड़ रहा है, ठीक है, मैग्नीशियम धन तत्व है और ये ऋण तत्व है। तो यहाँ पर मैग्नीशियम का क्या हो रहा है, यानी कि यहाँ पर जो क्लोरीन है, यहाँ क्लोरीन का मैग्नीशियम क्लोराइड में अपचयन हो रहा है, क्योंकि क्लोरीन जो है वो क्या कर रहा है, धन तत्व का संयोग कर रहा है, धन तत्व को ले रहा है, मैग्नीशियम को ले रहा है, ठीक है। पदार्थ में धन तत्व का योग होता है, तो यहाँ पर क्लोरीन के अंदर क्या हुआ है, मैग्नीशियम का योग हुआ है, मैग्नीशियम जुड़ा है, मैग्नीशियम धन तत्व होता है, और इसके जुड़ने से यहाँ पर क्या बन गया, क्लोरीन का अपचयन हो गया। चौथा जो पॉइंट है वो है अपने ऋण तत्व के बारे में, ऋण तत्व का योग और वियोजन, ठीक है। तो वे अभिक्रिया जिसमें पदार्थ में ऋण तत्व है, का संयोग होता है वो ऑक्सीकरण कहलाएँगे। जैसे मैग्नीशियम के साथ में क्लोरीन जुड़ रहा है तो मैग्नीशियम क्या प्लस और क्लोरीन ऋणावेश है, तो मैग्नीशियम का क्या हो रहा है, मैग्नीशियम का ऑक्सीकरण हो रहा है। मैग्नीशियम का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। क्यों? क्योंकि मैग्नीशियम के साथ में यहाँ पर क्लोरीन जुड़ रहा है, ठीक है। और फिर वैसे ही आगे है जिसमें ऋण तत्व निकलता हो, ऋण तत्व की कमी हो जाए, जैसे एफ ही प्लस है क्लोरीन माइनस है, तो यहाँ इसके साथ में तीन क्लोरीन थे, देखिए यहाँ पर दो ही बचे, एक क्लोरीन निकल करके यहाँ इसके पास आ गया, तो ये ऋण तत्व की क्या हो गई, ऋण तत्व निकल गया, यहाँ से कमी हो गई, तो एफ ई का क्या हुआ है, एफ ई का अपचयन हुआ है। क्यों? क्योंकि यह किससे निकला है, एफ ई के साथ में था पहले क्लोरीन, तो एफ ई से यहाँ पर एक क्लोरीन कम हो गया, एक क्लोरीन अलग हो गया, ठीक है, ये ये अलग यहाँ हो गया, दो ही बचे इसके पास, तो एफ ई का अपचयन हो गया। पांचवा जो पॉइंट है वो है आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक अवधारणा के आधार पे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन के आधार पे क्या है, इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान के आधार पर है ऑक्सीकरण, यानी कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें तत्व परमाणु आयन इलेक्ट्रॉन त्यागते हो उसका ऑक्सीकरण कहलाएगा। जैसे सोडियम है, ये उदासीन है, इसने इलेक्ट्रॉन त्याग दिया, इसके ऊपर प्लस का चार्ज आ जाएगा और इलेक्ट्रॉन निकल गया, तो सोडियम का क्या हुआ, यहाँ पर ऑक्सीकरण हुआ। तो इसका उल्टा कर दीजिए, जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता हो उसका अपचयन होगा। वे रासायनिक अभिक्रिया जिसमें तत्व परमाणु आयन अणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है अपचयन कहलाता है। जैसे क्लोरीन है या उदासीन है, इसने इलेक्ट्रॉन ले लिया तो माइनस का चार्ज आ गया, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उसके ऊपर ऋणावेश आ जाएगा, और जो इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है उसके ऊपर धनावेश आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमने अट्ठाईस का क्वेश्चन देखा, जो काफी बड़ा क्वेश्चन है, अड़तीस का क्वेश्चन देखा। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, उनचालीस, उत्प्रेरक की विशेषता तथा उत्प्रेरक के प्रकारों के बारे में आप क्या जानते हैं। तो देखिए पहले अपन उत्प्रेरक की विशेषताएं समझेंगे। तो जो उत्प्रेरक जो टॉपिक है उसके अंदर विशेषता लिखी हुई है। उत्प्रेरक अपने पाठ का सबसे अंतिम पॉइंट है, ये रहा उत्प्रेरक, और उत्प्रेरक की विशेषताएं सबसे लास्ट में दी गई हैं। ये रहे उत्प्रेरक के गुण। जो उत्प्रेरक के गुण है या विशेषताएं हैं वो एक ही बात है। तो हमें अपने जो भी तीन या चार पॉइंट आपको इजी लगे वो आपको लिखने हैं। पहला पॉइंट है, उत्प्रेरक केवल रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तन के लिए उत्तरदायी होते हैं, उनके स्वयं के रासायनिक संगठन या मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता। यानी कि उत्प्रेरक केवल क्या करते हैं, अभिक्रिया के वेग को बदलते हैं, उत्प्रेरक में खुद में कोई बदलाव नहीं होता है। दूसरा है, अभिक्रिया मिश्रण में उत्प्रेरक की सूक्ष्म भूमिका, यानी कि सूक्ष्म मात्रा, उत्प्रेरक बहुत ही कम मात्रा में आवश्यक होता है। फिर नेक्स्ट है तीसरा पॉइंट, प्रत्येक अभिक्रिया के लिए एक विशेष उत्प्रेरक, यानी कि एक अभिक्रिया के लिए एक उत्प्रेरक ही काम आएगा, ठीक है। तो ये उत्प्रेरक जो है ये विशिष्ट होते हैं, ऐसा नहीं कि अपन हर किसी अभिक्रिया के लिए, सभी अभिक्रियाओं के लिए एक ही उत्प्रेरक काम में ले लेंगे। और चौथा पॉइंट अपन लिख सकते हैं, उत्प्रेरक अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं करता, केवल उसका वेग को परिवर्तित करता है। यहाँ बढ़ाते की जगह आप लिख दीजिए अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करता है, बदलता है।
और लिखना चाहो तो आप दो पॉइंट और याद कर सकते हो। अभिक्रिया उत्प्रेरक क्या करते हैं, जो अभिक्रिया उत्क्रमणीय होती हैं, यानी कि दोनों दिशाओं में चलती हैं, उनमें अग्र अभिक्रिया और प्रतिप, आगे की तरफ और पीछे की तरफ जो अभिक्रिया चलती हैं, उन दोनों के अंदर ही समान रूप से काम करता है, ठीक है। और उत्प्रेरक निश्चित तापमान के ऊपर ही काम करते हैं, तापमान कम या ज्यादा होने पर उत्प्रेरक जो है वो विकृत हो जाते हैं, इसलिए वो उत्प्रेरक वहां पर काम नहीं करते। दूसरा यहाँ पर इसमें अपना प्रश्न था इसी के अंदर, उत्प्रेरक की विशेषताएं हो गई, उत्प्रेरक के प्रकार, अपना प्रकार समझेंगे। तो देखिए उत्प्रेरक के जो प्रकार है वो दो आधार पर दिए गए हैं। एक तो है अवस्था के आधार पर, ये रहा अवस्था के आधार पर। तो अपन को अवस्था वाला न लिख करके अपन को याद करना है, उत्प्रेरक के जब भी प्रकार पूछे जाए तो आपको क्रिया के आधार पर उत्प्रेरक के प्रकार है ये करने हैं। अवस्था के आधार पर तो आपको अगर प्रश्न बनता है तो बनता है उत्प्रेरण का। देखो ऊपर तो लिखा है समांगी उत्प्रेरक, वो समांगी उत्प्रेरण जो है, अगर उत्प्रेरण की बात आती है तब आपको ये समांगी और दूसरा क्या है इसका विषमांगी वाला, ठीक है, विषमांगी उत्प्रेरण। उत्प्रेरण का क्वेश्चन है तब आपको ये समांगी और विषमांगी वाला करना है। और जब कभी उत्प्रेरक के क्वेश्चन आता है तब आपको यहाँ पर ये जो इसके प्रकार है क्रिया क्रिया के आधार पर धनात्मक उत्प्रेरक, जैसा कि नाम से प्रकट हो रहा है, धनात्मक क्या करेंगे, अभिक्रिया के वेग को बढ़ाएंगे, ठीक है, अभिक्रिया के वेग को बढ़ाने वाले, ठीक है। कोई भी आप इसमें से एक अभिक्रिया लिख सकते हो, इसको आपको बार बार लिखना होगा। ऋणात्मक क्या करते हैं, अभिक्रिया के वेग को कम कर देते हैं, जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन पेरोक्साइड के अंदर ग्लिसरॉल उत्प्रेरक इस अभिक्रिया के वेग को कम कर देता है। इसी प्रकार से तीसरा जो प्रकार है वो है स्वतः उत्प्रेरक। स्वतः उत्प्रेरक का मतलब ये है कि अभिक्रिया के अंदर जो बना हुआ उत्पाद है, ये उत्पाद ये उत्पाद ही यहाँ उत्प्रेरक का काम करना शुरू कर दे तो उसे अपन स्वतः उत्प्रेरक कहेंगे। और अंतिम जो है वो है जैव उत्प्रेरक। जैव जो उत्प्रेरक है उसको अपन एंजाइम को कहते हैं, ठीक है, यानी कि जीवों के शरीर में होने वाली जो क्रियाएं हैं उनको नियंत्रित करते हैं। तो इसके लिए आप ये माल्टोज और ये माल्टेज एंजाइम रहा, ये ग्लूकोज में बदलता है, ये आप लिख सकते हो, इसको आप याद कर सकते हो। इस प्रकार से हमने उत्प्रेरक के प्रकार समझे। फिर अपन देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चालीस का क्वेश्चन, रासायनिक समीकरण को लिखने के चरण में इसकी विशेषता लिखिए। देखिए दो क्वेश्चन है, रासायनिक समीकरण को लिखने के चरण है और फिर इसकी विशेषताएं, ठीक है ना, इसके अंदर दो बातें हैं। तो ये अपने पाठ के शुरू के अंदर ही मिलेगा अपन को कि रासायनिक अभिक्रियाओं के क्या क्या चरण होते हैं, यानी कि अभिक्रियाओं को किस प्रकार से लिखा जाता है, उसके क्या नियम है, क्या रूल रेगुलेशंस हैं, उस चरण में अपन ये बातें करेंगे। तो यहाँ पर ले चलते हैं, आपको देखो रासायनिक समीकरण वाला ये हेडिंग है और इसमें ये रहा अपना पॉइंट, रासायनिक समीकरण को लिखने के चरण, ठीक है। तो इसमें जो खास बातें अपन को ध्यान रखने वाली हैं उसके पॉइंट बनाने हैं अपन को। पहला पॉइंट, रासायनिक अभिक्रिया को लिखने के लिए समीकरण का सबसे पहले क्रियाकारक को लिखते हैं, ये क्रियाकारक है इधर, ठीक है ना, तीर का निशान लगाते हैं, तीर का निशान लगा दिया, तत्पश्चात उत्पाद लिखते हैं, फिर अपन ये उत्पाद लिखेंगे, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट है क्रियाकारक उत्पाद संख्या में एक से अधिक होने पर उनके बीच में धन का चिन्ह यानी कि प्लस का चिन्ह, देखिए यहाँ लगा हुआ है, ये दो क्रियाकारक है, इनके बीच में यहाँ प्लस का निशान लगा दिया ये, ठीक है। फिर तीसरे पॉइंट में क्या बात लिखेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया में न तो द्रव्यमान का निर्माण होता है और न उसका क्षय होता है, ठीक है, यानी कि तीर के निशान के दोनों और अभिकारक और जो उत्पाद है, ये अभिकारक है और ये उत्पाद है, इन दोनों का द्रव्यमान या परमाणु की संख्या समान होती है, ठीक है, ये आपको तीसरे पॉइंट में लिखना है। फिर चौथे पॉइंट में क्या लिखेंगे अपन, इसको बैलेंस करने के लिए अगर परमाणु की संख्या कम ज़्यादा है तो उसको संतुलित करने के लिए अपन अनुमान विधि, हिट और ट्रायल मेथड जो है उसके द्वारा उसको संतुलित कर लेंगे। तो इस प्रकार से अगर आप चार पॉइंट लिखते हो तो चार पॉइंट ही काफ़ी है। उसके अलावा आप अगले जो पॉइंट है वो लिख सकते हो आगे, जैसे मैं बता रहा हूँ यहाँ पर। ये रहा, ये बात भी अपन लिख सकते हैं कि समीकरण को संतुलित करने के पश्चात अभिकारकों के उत्पाद की जो भौतिक अवस्थाएँ हैं, जैसे वो ठोस अवस्था में है, द्रव में है या गैस में, जैसे यहाँ पर कार्बन सॉलिड है, गैस स्टेज में ऑक्सीजन है ना, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, तो अपन ये लिख सकते हैं साथ में। ठीक है, और अभिक्रिया दोनों दिशा में चलती है तो उसके लिए अपन ये इस प्रकार से निशान लगाएँगे। ठीक है, और अभिक्रियाओं के लिए अपन जो है ताप और वायुमंडलीय दाब जो है उसके लिए अपन यहाँ तीर के निशान के ऊपर यहाँ लिखते हैं, ये तापमान रहा, ये दाब रहा। इसी प्रकार से जो ऊष्माक्षेपी ऊष्माशोषी अभिक्रियाएँ हैं, तो ऊष्माक्षेपी में तो ऊष्मा निकलेगी, देखिए ये इसका निकलती तो प्लस का निशान लगा देंगे, 10.5 किलो कैलोरी प्रति मोल, और ये ऊष्मा शोषी जिसमें अभिक्रिया में ऊष्मा अपन देते हैं बाहर से, ये माइनस का निशान लगाएँगे इक्कीस पॉइंट छह किलो कैलोरी प्रति मोल। ठीक है, तो इस प्रकार से अपन ये सारी बातें इसमें लिखते हैं। अब इसी में दूसरा क्वेश्चन था कि रासायनिक समीकरण की विशेषताएँ, जो समीकरण अपन लिखा है, जो रिएक्शन लिखी है, उसके क्या क्या विशेषताएँ होती हैं, क्या क्या गुण होते हैं। पहला पॉइंट है क्रियाकारक और उत्पाद के बारे में संपूर्ण जानकारी, जैसे अणुओं की संख्या, द्रव्यमान आदि की जानकारी अपन को मिलती है, समीकरण से अपन को जानकारी प्राप्त होती है। पदार्थों की भौतिक अवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, क्योंकि अपन सॉलिड है, लिक्विड है या गैस लिख देते हैं नीचे, तो उसे पता चल जाएगा कि कौन सी अवस्था में है। तीसरा है रासायनिक अभिक्रिया के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ, जैसे ता, ताप है, दाब है, उत्प्रेरक है आदि अपन लिखते हैं अभिक्रिया में तीर के निशान के ऊपर। और अभिक्रिया में ऊष्माक्षेपी है, ऊष्माशोषी है, उससे भी अपन को पता चल जाएगा कि अभिक्रिया कैसी है। और अभिक्रिया उत्क्रमणीय है या अनुत्क्रमणीय है, उत्क्रमणीय के लिए तो अपन जो इस प्रकार से ये निशान लगाएँगे और अनुत्क्रमणीय के लिए ये निशान लगाते हैं। तो इस प्रकार से हमें रासायनिक अभिक्रियाएँ जो समीकरण लिखते हैं उनके लिए क्या तरीके हैं, क्या नियम है और समीकरण जो है उससे क्या विशेषता है उनके बारे में समझा। क्वेश्चन नंबर जो फोर्टी वन है, इकतालीस का क्वेश्चन, उसके अंदर चार क्वेश्चन बनते हैं और चारों ही क्वेश्चन जो है वो अंतर के क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है उत्क्रमणीय अभिक्रिया और अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। तो देखिए बोर्ड परीक्षा में जब कभी भी आपसे अंतर का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको एक सारणी बनानी है। जैसे मान लीजिए उत्क्रमणीय, ये उधर लिख दिया उत्क्रमणीय और इधर लिख दिया अपन ने अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, और अपन को एक यहाँ पर बॉक्स बनाने हैं, ठीक है, जितने अंतर है वो अंतर सारे बॉक्स में लिखेंगे, इसी प्रकार से उत्तर लिखना है। जैसे मान लीजिए उत्क्रमणीय अभिक्रिया की बात करें तो उत्क्रमणीय अभिक्रिया दोनों दिशा में चलती है, यानी कि अग्र और प्रतीप, ठीक है, और अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया एक दिशा में चलती है। उत्क्रमणीय अभिक्रिया में क्या होता है, क्रियाकारक से क्रियाफल बनता है और क्रियाफल से वापस उत्पाद बनते हैं, जबकि अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया में क्रियाकारक से क्रियाफल बन जाता है, वापस उत्पाद नहीं बनता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हम उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय जो अभिक्रियाएं हैं, अपना जो पाठ था अपना, उस पाठ में अपन देखें तो उसमें वहां अपने अभिक्रियाओं के प्रकार में मिलेगा।
ये रहा उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं, ठीक है। तो ये जो उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं हैं, अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें अभिकारक क्रिया उत्पाद बनाते हैं, ये अभिक्रियाएं केवल एक दिशा में होती है, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया कहलाती हैं, ठीक है। और इसको तीर के निशान के द्वारा ऐसे दर्शाया जाता है। उसी प्रकार से जो अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया है, ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें क्रियाकारक उत्पाद बनाते हैं और उसी समय उत्पाद वापस क्रियाकारक का निर्माण करते हैं, अनुत्क्रमणीय कहलाती है, दोनों दिशाओं में चलती है और इसके लिए ये निशान, इस निशान का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसके बारे में लिख सकते हैं। दूसरा जो पॉइंट है वो है उत्प्रेरक वर्धक और उत्प्रेरक विष के बारे में। तो अंतर इसको भी अपन वैसे ही लिखेंगे, ठीक जैसा कि अपन ने टेबल बना करके लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिएगा आप उत्प्रेरक वाले पॉइंट में मिलेगा कि उत्प्रेरक वर्धक किसे कहते हैं। देखो कभी कभी अपन क्या करते हैं, अभिक्रिया में उत्प्रेरक अपने डाला है और वो उत्प्रेरक भी काम नहीं करता है, ठीक है। तो उस समय उत्प्रेरक को की क्रियाशीलता को बढ़ाने के लिए एक पदार्थ और मिलाएंगे, वो उत्प्रेरक वर्धक कहलाएगा। जैसे यहाँ पर वे पदार्थ जिन्हें अभिक्रिया मिश्रण में उत्प्रेरक के साथ मिलाते हैं, जैसे यहाँ एफ के साथ में अपने एमओ डाल दिया, उत्प्रेरक की क्रियाशीलता में वृद्धि कर देगा। कौन ये जो एमओ है ये क्या है, इस एफ ई, एफ ई क्या है उत्प्रेरक, ये एमओ क्या है उत्प्रेरक वर्धक। तो एमओ क्या करता है, इस उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ा देगा, जिसके कारण ये अभिक्रिया जल्दी हो जाएगी। परंतु जब अभिक्रियाएं अपन को रोकनी होती है, कम करनी होती है, मंद करनी होती है, तो वे पदार्थ जिनमें अपन उत्प्रेरक के साथ मिलाते हैं और उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को कम कर दे, उसे अपन उत्प्रेरक विष कहेंगे। जैसे यहाँ एफ के साथ में यहाँ सी ओ आप लिख लीजिएगा, ये सी ओ क्या करेगा, इस एफ की क्रियाशीलता को कम कर देगा, ठीक है, मंद कर देगा, इसे उत्प्रेरक विष कहते हैं। इसको सीओ को, कार्बन मोनोऑक्साइड को यहाँ पर उत्प्रेरक विष कहेंगे अपन। तो इस प्रकार से हमने उत्प्रेरक वर्धक और विष के बारे में इनके जो समीकरण है वो भी अपन को लिखने हैं अंतर के अंदर। समांगी और विषमांगी उत्प्रेरण, देखिए थोड़ी देर पहले मैंने बताया था उत्प्रेरकों के जो प्रकार है उनमें आपको ध्यान रखना है, समांगी और विषमांगी जो है वो उत्प्रेरण के प्रकार है। देखो समांगी उत्प्रेरक में क्या होता है, इसमें इस अभिक्रिया में उत्प्रेरक, अभिकारक और उत्पाद तीनों की भौतिक अवस्थाएं समान होती हैं। जैसे मेथिल एसीटेट लिक्विड है, हाइड्रोजन H2O liquid है, HCl भी लिक्विड या एक्वेटिक स्टेज में है, द्रव अवस्था में है। और जो उत्पाद बने हैं ये भी देखिएगा आप यहाँ पर AQ और AQ लिखा है, यानी कि एक्वेटिक स्टेज में है। तो जिसमें ये क्रियाकारक, ठीक है, उत्प्रेरक और क्रियाफल तीनों की अवस्थाएं समान होती हैं, वो तो अपने कहलाएंगे समांगी उत्प्रेरक, ठीक है। और अब जो जिनमें इनके भौतिक अवस्थाएं अलग अलग होती हैं वो कहलाएंगे विषमांगी उत्प्रेरक। अभिकारक उत्प्रेरक की भौतिक अवस्थाएं भिन्न भिन्न होती हैं, विषमांगी कहलाएंगे। जैसे नाइट्रोजन गैस में, हाइड्रोजन गैस में, एफ ई जो है ये उत्प्रेरक यहाँ पर सॉलिड स्टेज में है, ठोस अवस्था में है, इसलिए इनकी अवस्था इन दोनों की, यानी कि क्रियाकारक की अवस्था और उत्प्रेरक की अवस्था इन दोनों की अवस्थाएं अलग अलग है, ये गैस में है और ये सॉलिड में है, तो इसे विषमांगी उत्प्रेरक कहेंगे अपन, ठीक है। अंतर लिखना है और इनके एक एक समीकरण लिखने हैं। फिर अंतिम जो पॉइंट है वो है ऑक्सीकरण और अपचयन का। तो ऑक्सीकरण और अपचयन के लिए अंतर के लिए मैंने एक आपको टेबल कल भी इसके बारे में बताया था, और आप अगर देखना चाहें तो मैं आपको अभी आज भी इसके बारे में अपन बात कर सकते हैं। देखिएगा अपन को यहाँ पर पाँच पॉइंट लिखने हैं, इलेक्ट्रॉनिक जो अवधारणा है वो भी लिखनी है उसके अंदर, और साथ में अपन को ऑक्सीजन का आदान प्रदान, वो सारी बातें इसमें आ जाएँगी। अभी ये जो वर्ड फ़ाइल है ये खुल रही है, इसमें छठे पार्ट के जो नोट्स हैं उसके लिए मैंने अलग से फोल्डर डाल रखा है, और इसमें आपको ये मिल जाएगा कि किस प्रकार से अपन को अंतर का क्वेश्चन करना है, ऑक्सीकरण और अपचयन का। ये देखिएगा, शायद आप देख पा रहे हैं, ठीक है। थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, ये रहा। अब शायद मेरे ख्याल से आपके समझ में आ रहा होगा, आपको दिखाई दे रहा होगा, काफी बड़ा कर लिया मैंने इसको। ये रहा ऑक्सीकरण, ठीक है, और अपचयन के अंदर अंतर। तो ऑक्सीकरण किसे कहते हैं? जब किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का संयोग होता है, ऑक्सीजन जुड़ती है तो उसे ऑक्सीकरण कहेंगे, ठीक है। अब देखो इसको उल्टा अगर अपन करें साथ साथ, जैसे पहला पॉइंट अपन ने लिखा, तो यहाँ पर पदार्थ में उसे ऑक्सीजन निकलती है, ऑक्सीजन की कमी होती है तो उसे अपन अपचयन कहेंगे, ठीक है। यानी कि ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण और ऑक्सीजन की कमी, ऑक्सीजन का निकलना अपचयन। दूसरा अंतर देखें, ऋण तत्व का संयोग, ऋण तत्व का जुड़ना ऑक्सीकरण और ऋण तत्व की कमी क्या कहलाएगा, अपचयन। इसी प्रकार से तीसरा पॉइंट है, पदार्थ में हाइड्रोजन की कमी तो ऑक्सीकरण और पदार्थ में हाइड्रोजन का जुड़ना या संयोग अपचयन। और चौथा अंतर देखिए, पदार्थ से धन तत्व की कमी तो पदार्थ में धन तत्व का संयोग, ठीक है। और पांचवा अंतिम अंतर जो है वो है आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक अवधारणा के आधार पे। उसमें अपन देखें, तत्व परमाणु अणु या आयन का इलेक्ट्रॉन का त्यागना, इलेक्ट्रॉन निकलता है उसका उसे ऑक्सीकरण कहते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उसे अपने अपचयन कहते हैं। इस प्रकार से हमें सारणी बना करके ये जो अंतर है, अंतर वाला जो क्वेश्चन है वो अपन को करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने जो छठा पार्ट था अपना, छठा चैप्टर, उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। और आगे जो नेक्स्ट वीडियो अपन है वो सात के पार्ट का बनाएँगे। अ, मेरे ख्याल से आपके अगर कोई क्वेश्चन यहाँ इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो, उसके बारे में अलग से आपके लिए वीडियो का जो लिंक है वो भेज दिया जाएगा। धन्यवाद।